तो आज हमने ये जो टॉपिक सिलेक्ट किया है इसके बारे में मुझे बोलना था, क्योंकि आ, मेरे पास जो केस भेज रहे थे लोग, मैसेज करते थे, तो उनमें बहुत से अनुक्त व्याधि रहते थे और इसकी चिकित्सा सर क्या करें, मॉडर्न का कोई डायग्नोसिस रहता था और इसकी चिकित्सा क्या करें। तो ये प्रश्न जो है नए जो वैद्य उनको प्रैक्टिस में आते हैं, जब कोई ऐसा व्याधि आता है जिस व्याधि का उल्लेख शास्त्र में नहीं है, कभी कभार हेतु ही नहीं मिलते हैं, कभी कभार पता नहीं चलता कि उस व्याधि के बारे में कैसे सोचे, क्या चिकित्सा दे। <clears throat> तो आयुर्वेदीय सिद्धांत का प्रयोग करके ऐसी व्याधियों को जो है हम कैसे टैकल करें, चिकित्सा शुरुआत कैसे करें, कहाँ से चालू करें, ये बताने के लिए वीडियो है। जो नए वैद्य है प्रैक्टिस में बैठते हैं और ऐसे अलग-अलग व्याधियाँ आती हैं जिसका निदान आधुनिक वैद्यक शास्त्र ने पहले से ही किया रहता है, तो ऐसे व्याधियों में कैसे विचार करें, चिकित्सा कहाँ से शुरू करें, क्या करना चाहिए, ये बात मैं अभी इस लेक्चर में बोलने वाला हूँ। पहले तो बात सभी व्याधियों के लिए ये सब सिद्धांत है, तो कोई भी व्याधि अगर आपको लगे कि क्या करना है, अभी शुरुआत कैसे करनी है, तो इसके लिए ये एक शॉर्ट वीडियो है। कोई बड़ी बात, कोई बड़ा सीक्रेट नहीं बताने वाला हूँ, पर ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि आयुर्वेदिक पर्सपेक्टिव जो है वो अलग है। ऐसी कोई दवाई नहीं है जो यूरिक एसिड कम करे आयुर्वेद में, ऐसे कोई दवाई नहीं है, कोई बेस्ट दवाई नहीं है कि आर ए फैक्टर कम करे, ऐसी कोई बेस्ट दवाई आयुर्वेद में नहीं है कि यूरिन अल्ब्यूमिन कम करे, ऐसे कोई बेस्ट दवाई आयुर्वेद में नहीं है कि वो सीरम कैल्शियम बढ़ाए। हाँ, तो ऐसा आयुर्वेद में कुछ भी नहीं है। तो ऐसा सोचना और ऐसा ढूंढना और इस प्रकार से आ, कोई सेंटेंस बनाना ये भी बहुत गलत है। हुँ? यूरिक एसिड में अमृता बेस्ट है या फिर आर ए फैक्टर जब बढ़ता है तो शुंठी बेस्ट है, ऐसा बनाना भी गलत है। हमें कोई भी व्याधि जो है, जैसे आधुनिक वैद्यक शास्त्र में अमवात नहीं है, अमावस्था नहीं है, विष्टब्धाजीर्ण नहीं है, विदग्धाजीर्ण नहीं है, इस प्रकार की व्याधियाँ जिस प्रकार से आधुनिक वैद्यक शास्त्र में नहीं है, उसी प्रकार से ये जो अनुक्त व्याधियाँ हैं जो आयुर्वेद में वर्णित की है, उसकी डायरेक्ट चिकित्सा आपको मिलेगी नहीं। पर आयुर्वेद के जो सिद्धांत है वो इतने स्ट्रांग है कि आपके पास कोई भी व्याधि अगर आ गई तो उस सिद्धांत के आधार पर आप जो है काम कर सकते हैं। आधुनिक वैद्यक शास्त्र में कैसा है कि अगर आपके पास फीवर का पेशेंट आया तो पहले तो लोग पूछते थे, जो आधुनिक वैद्यक शास्त्र के पहले के जो डॉक्टर थे तो पूछते थे कि फीवर कब बढ़ रहा है, कब आ रहा है, क्या खाने के बाद बढ़ा, किस प्रकार के, किस फैशन से फीवर आ रहा है, कम ज़्यादा हो रहा है क्या, हाई ग्रेड है क्या। अभी तो ये प्रश्न पूछे ही नहीं जाते। अभी तो जो लैब वाला है उसके पास ब्लड सैंपल जाता है और वही डायग्नोस करता है और उसके डायग्नोस के आधार पर वो आधुनिक वैद्य शास्त्र का जो डॉक्टर है वो दवाइयाँ देता है। <clears throat> तो उनका जो डायग्नोस्टिक ये है वो रेडियोलॉजी, लैब इन्वेस्टिगेशंस, स्क्रीनिंग इसमें हो जाता है और उसके आधार पर वो चिकित्सा देते हैं। तो वैद्य का काम वहाँ डॉक्टर का काम सिर्फ चिकित्सा देना इस प्रकार से है, पर हमारे यहाँ ऐसा नहीं है। हमारे यहाँ हम निदान हम ही करते हैं और निदान करने के बाद <clears throat> बेटा चिकित्सा हमें ही देनी पड़ती है। तो आयुर्वेदिक वैद्य जो है वो सर्वसंपूर्ण है। हम्म, निदान करने में भी वो उतना ही बेहतरीन है और चिकित्सा देने में भी। तो हमारा निदान जो है वो आयुर्वेदिक तरीके से ही होना चाहिए। ये पहले बात ध्यान रखनी चाहिए नए नए जो वैद्य हैं उनके लिए। हाँ, उनका निदान कुछ भी हो, अगर आपके पास मूत्राश्मरी का पेशेंट आया तो हमारा निदान जो है वो मूत्राश्म रिनल स्टोन का पेशेंट आया तो हमारा निदान जो है वो मूत्राश्मरी नहीं रहना चाहिए, ये पहली बात ध्यान रखो। हाँ, अगर कोई पेशेंट उनके उनके यहाँ से कास का पेशेंट आ रहा है, कफ अस्थमा का पेशेंट आ रहा है, फिर भी हमें डिटेल केस हिस्ट्री लेनी है और वो पेशेंट ज्वर का है क्या, क्या दूसरे व्याधि के परतंत्र प्रकोप से कोई कोई दूसरी व्याधि है, स्वतंत्र व्याधि है और उसका ये लक्षण स्वरूप कास है क्या, राजयक्ष्मा में कास आता है, अलग अलग व्याधियों में कास आता है, तो इस प्रकार से निदान होना चाहिए। हमारा निदान इस प्रकार से होना चाहिए, अजीर्ण होना चाहिए, हमारे निदान अर्श होना चाहिए, हमारे निदान ग्रहणी होना चाहिए। शास्त्र में वर्णित जो जो व्याधियां हैं, जो निदान स्थान में वर्णित है, वो पॉसिबल संप्राप्तियां हैं। अगर उतनी संप्राप्ति आपको समझ में आ गई तो हम किसी भी अनुक्त व्याधि की संप्राप्तियां लगा सकते हैं। हम्म, हम हमें कोई अनुक्त व्याधि मिल गई और जिसकी संप्राप्ति अग्निमांद्य की है, जिसकी संप्राप्ति अग्नि का विमार्ग गमन है, इस प्रकार की संप्राप्ति है वो अनुक्त व्याधि की, तो हम ज्वर का निदान कर ज्वर का निदान करके ज्वर की चिकित्सा कर सकते हैं। तो <clears throat> ये जो पंद्रह सोलह सत्रह व्याधि जो है शास्त्र में वर्णित, ये पॉसिबल संप्राप्तियां हैं। उसके आधार पर आप किसी भी अनुक्त व्याधि की चिकित्सा संप्राप्ति लगाकर जो है चिकित्सा कर सकते हैं। अब कुछ बेसिक पॉइंट है अनुक्त व्याधि की।
जिस प्रकार से उस पॉइंट के आधार पर जो है अनुक्त व्याधियों का विचार कर सकते हैं। पहली बात, अगर आपके पास ऐसी व्याधि आ गई, अनुक्त व्याधि आ गई जिसका निदान कुछ मॉडर्न में किया है, कैंसर किया है या फिर कुछ भी किया है, <clears throat> तो चिकित्सा शुरुआत कहाँ से करें, ये पहला प्रश्न जो आता है मन में। तो उसके लिए क्या करना है, पहले तो वो अनुक्त व्याधि है, हेतु देखो नहीं मिल रहे छोड़ दो। हम्म, कई कबार व्याधि इस अवस्था में गई रहती है कि हेतुओं का रोल ही नहीं रहता, क्योंकि हेतु बहुत पहले से ही हुए रहते हैं और अभी हेतु तो बंद किए रहते पेशेंट ने, पर अभी हेतु बंद करने के बाद चिकित्सा नहीं, उपशय नहीं मिलेगा, क्योंकि बहुत सम, समय तक वो हेतु चालू रहते हैं, व्याधि की जो अवस्था है बहुत आगे चली गई रहती है। तो अगर हेतु ऐसे नहीं मिल रहे हैं, सिर्फ व्याधि लेकर वो आ रहा है, चाहे वो सपोज एक आधा एग्जाम्पल लेंगे हम कि एक जिह्वा का कैंसर, ऐसे टंग कैंसर करके आपके पास कोई पेशेंट आ गया, तो अब चिकित्सा क्या करें? हम्म, ये पहला हमें आता है हाँ, कि कोई भस्म यूज करे क्या, कोई क्या यूज करे। हम्म, तो देखो आयुर्वेदिक चिकित्सा जो है वो द्रव्य के आधार पर नहीं चलती, आयुर्वेदिक चिकित्सा जो है सिद्धांत के आधार पर चलती है। हम्म, तो हमें सिद्धांत मालूम चाहिए कि क्या करना है। तो जो व्याधि अगर फॉर एग्जाम्पल हमने अगर ये कैंसर ले लिया, टंग कैंसर ले लिया, हम्म, तो जीवा पे उसमें उधर कैंसर है उसको, तो हमें क्या देखना है, वो व्याधि कौन से स्थान में है। हम्म, जैसे आयुर्वेद ने बताया है कि ये ऊर्ध्व स्थान जो है वो कफ का स्थान है, हाँ, ये मध्यम स्थान जो है नाभि और स्तन के बीच का ये जो स्थान है वो पित्त का स्थान है, और अधो स्थान जो है वो वात का स्थान है। तो व्याधि किस स्थान में है उस स्थान की चिकित्सा करना। हम्म, तो अगर टंग कैंसर कैंसर इधर है तो ये स्थान कफ का है, तो चिकित्सा जो होगी वो वमन होगी। हम्म, अगर वो व्याधि सर्व लक्षण से युक्त है, टंग कैंसर है, उसको और भी लक्षण है सब कुछ, हाँ, और रुग्ण अगर बलवान है तो जो है चिकित्सा शोधन करनी है हमें। हम्म, तो टंग कैंसर का पेशेंट है, रुग्ण बलवान है, तो पहले जो है हमें क्या करना है, वमन करना है उसका। ठीक है, अब ये अलग-अलग केस के अनुसार बदलेगा, मैं चिकित्सा की दिशा बता रहा हूँ हमें करना क्या है, क्योंकि व्याधि बहुदोषावस्थित है, बड़ी है, रुग्ण बलवान है, ऐसे अगर है तो हमें वो अगर उक्तवांग में व्याधि हुई है तो हमें क्या करना है, वमन करना है। अगर वो व्याधि टंग कैंसर का पेशेंट है और वो, वो बहुत ही पतला है, हाँ, वो शोधन चिकित्सा ये नहीं कर पा रहा है, तो हमें क्या करना है, कफ की चिकित्सा करनी है, शमन चिकित्सा करनी है। तो कफ की जो जो चिकित्साएं हैं, हाँ, शमन चिकित्साएं, उनका प्रयोग करना चाहिए। हाँ, तो व्याधि शरीर के किस अवस्था, किस भाग में है, हाँ, किस दोष के भाग में है, किस दोष के स्थान है, वहां की चिकित्सा होनी चाहिए पहली। हम्म, तो टंग कैंसर का पेशेंट है, फॉर एग्जांपल मैंने टंग कैंसर ले लिया, या फिर आ, कोई कोलन कोलन का कैंसर का पेशेंट है तो हमें चिकित्सा क्या करनी है, बस्ती देनी चाहिए, हुँ? क्योंकि वो पक्वाशय में है, ठीक है। तो कोलन का कैंसर अगर हो गया तो पहली बस्ती होनी चाहिए, अगर रुग्ण बलवान है तो। रुग्ण बलवान नहीं है तो हमें वात की मुख्य चिकित्सा करनी चाहिए। हुँ? पित्त के अगर स्थान में कुछ कोई कैंसर है या फिर कोई अनुक्त व्याधि है तो हमें उस पित्त स्थान की चिकित्सा करनी चाहिए, विरेचन करना चाहिए, हुँ? या फिर उसका बल अगर कम है तो पित्त शमन करके उपचार कर, करने चाहिए। हुँ? ये बेसिक नियम है कि क्या करना चाहिए, हुँ? क्योंकि <clears throat> अनुक्त व्याधि रहेंगे आपके पास आएँगे और आप क्या करेंगे, कोई केस डिस्कशन होगा उसमें पूछेंगे या फिर कोई बड़े वैद्य है उनको पूछेंगे, और हर हर वैद्य जो है वो अलग अलग आंसर देगा आपको, बराबर है। उसके हिसाब से उसने उस प्रकार के पेशेंट कौन से किस प्रकार से चेक किए हैं, ठीक किए हैं, उसके अनुसार वो आपको आंसर देगा। पर आपका जो है वो बेस होना चाहिए कि हमें करना क्या है। हुँ? अगर मेरे कफस्थान में व्याधि कोई अनुक्त है, हुँ? तो मैं विरेचन देना चाहिए, बस्ती देना चाहिए कि वमन पहले देना चाहिए, तो वमन पहले देना चाहिए। अब हर व्याधि में देना चाहिए क्या, ऐसे नहीं है, हाँ ठीक है। अगर हिमोरेज है तो वहाँ आप वमन दे सकते हो क्या, नहीं दे सकते हो, हुँ? तो उसमें भी है, पर बेसिक एक फंडामेंटल कि क्या देना चाहिए, तो उसमें जिस स्थान में व्याधि है, अनुक्त व्याधि है, उस स्थान की चिकित्सा करनी चाहिए। अब रिनल फेल्योर का पेशेंट आपके पास आ गया, अब वो स्थान क्या है, वात का स्थान है, तो बस्ती होनी चाहिए वहाँ। अगर वो पेशेंट कृश हो गया है रिनल फेल्योर से, तो आपको जो है यापन बस्तियां देनी चाहिए। हुँ? तो इस प्रकार से जो है वो स्थान की चिकित्सा होनी चाहिए। उसी प्रकार से कोलाइटी ये होता है क्या, अल्सरेटिव कोलाइटिस होता है, तो उसमें आपने वो बिल्व तेल की बस्ती दे दी, इरिमेदादि तेल की बस्ती दे दी, तो इस बस्तियों से अनु मात्रा बस्तियां दे दी, तो इन बस्तियों से झट से फायदा मिल जाता है। हाँ, तो पहला चिकित्सा सिद्धांत क्या है, व्याधि, अनुक्त व्याधि जिस स्थान में है, दोष के जिस स्थान में है उस स्थान की चिकित्सा होनी चाहिए, ठीक है। इतना समझ में आ गया? इसमें कुछ किसी को प्रश्न है? हम्म, इसमें कुछ किसी को कुछ प्रश्न है? अगर है तो पूछो, फिर आगे जाता हूं मैं। तो आपको ये नहीं होना है, कंफ्यूज नहीं होना है, अगर क्या हो, अगर ये ऐसे अनुक्त व्याधि हो क्या करना, इसका डायग्नोस क्या करना, आयुर्वेदिक क्या चिकित्सा देना, तो ये चिकित्सा देना, हम्म, जिस स्थान में है उस स्थान की चिकित्सा करना, ठीक है। आगे जाओ।
हम्म, पूछो।
सर।
हम्म।
सर अगर व्याधि मानो अगर ब्रेस्ट कैंसर है तो हम लोग स्तन के बारे में सोचेंगे, तो स्तन में सोचेंगे कि मांस है और उस चीज में सर फिर हम मांस पाचक दे या फिर शोधन कैसे करें सर?
हम्म। हम्म। हम्म, देखो ब्रेस्ट कैंसर है, बलवान रुग्ण है, हाँ, ताकत अच्छी है तो वमन देना चाहिए।
हाँ।
हम्म, पहला।
हाँ।
हम्म, तो पहले क्या हो गया, शोधन हो गया ना। मांस धातु जो है वो भी कफ दोष का ही है, मांस धातु, ठीक है ना।
अच्छा। हम्म।
तो कफ अच्छा पहला होना चाहिए, हम्म, पहले दोष अच्छे होने चाहिए, हम्म, फिर धातु।
हम्म।
देखो क्या है, ठीक, इस अनुक्त व्याधि आते हैं आपके पास, हाँ, ये तीन दोष है, ये सात धातु है, है ना। कभी कभार समझ में नहीं आता संप्राप्ति भंग कैसे करें, हम्म, कभी कभार समझ में नहीं आता क्या हेतु लगाए, हेतुओं के कौन से गुण लगाए, नहीं कुछ पता नहीं चलता, कभी कभार ऐसा हो जाता है। तो हमें क्या करना है, दोषों को काम करना है, दोष जो है वो साम्यावस्था में लाने हैं। हाँ, अगर साम्यावस्था उसके लक्षण कुछ दिख भी नहीं रहे, ऐसा हमने अगर डिसाइड कर दिया, हम्म, कि दोषों के भी लक्षण कुछ नहीं दिख रहे, वातवृद्धि के भी कोई लक्षण नहीं है, पित्त वृद्धि के भी कोई लक्षण नहीं है, कफ वृद्धि के भी कोई लक्षण नहीं है, सभी जो है साम्यावस्था में ही है, हम्म, तो आगे क्या करना चाहिए वो अगला पॉइंट है, हम्म, क्या करना चाहिए, ठीक है। तो ब्रेस्ट कैंसर है, रुग्ण बलवान है, तो चिकित्सा वमन होनी चाहिए पहला, हम्म, अगर बलवान है तो, ठीक है। तो कफ का शोधन हो गया, ऊर्ध्वांग शोधन हो गया, फिर जो चिकित्सा होनी है फिर रस धातु पर करो, कफो शमन चिकित्सा बाद में करो, जो कुछ करना है वो करो, हम्म, बराबर है।
हाँ सर। ओके। हम्म।
पर बलवान होना चाहिए, पहली बात शोधन के लिए बलवान होना चाहिए, ठीक है।
हाँ। हाँ सर।
हाँ, ये पहला क्राइटेरिया। हम्म, आगे और किसी को कुछ पूछना है?
सर हमें जब शोधन करना रहता है तो ये शास्त्रों शोधन ही रह, अपेक्षित है या फिर सद्यो?
हम्म। शास्त्रोक्त, शास्त्रोक्त तो ये अपेक्षित है। हम्म। आगे ये एक बेसिक मैं बता रहा हूँ, हाँ, हर एक पेशेंट में थोड़ा थोड़ा बदल हो जाएंगे, हर एक में आप अरे डायरेक्ट वो नहीं दो ऐसे नहीं होगा, हाँ, पर उस समय क्या करना है, हाँ, ये जो है ना कि सिद्धांत कैसे यूज करने, इसके बारे में ये चर्चा है, हाँ, ठीक है। शोधन शास्त्रोक्त ही होना चाहिए क्योंकि शाखागत दोष कोष्ठ में लाना जरूरी है और वो बाहर फेंकना जरूरी है, है ना, तभी वो दोषों का शोधन हो जाएगा। हम्म, इसीलिए शास्त्रोक्त ही जो वमन है, विरेचन है, उस प्रकार से करना चाहिए। हम्म, हम्म, पैंक्रेटिक कैंसर है, बलवान रुग्ण है, विरेचन एक बार होना चाहिए। हम्म, ठीक है। उसमें भी देखना है कि आपको कफोत्क्लेशित लक्षण दिख रहे हैं क्या, हम्म, ऊपर से दोष बाहर आ रहे हैं क्या, ऐसे कुछ लक्षण है, प्रसेक है, लाला स्राव है, ऐसा कुछ है तो नहीं विरेचन देना है, फिर वमन ही देना है। हम्म, ये बदलेंगे हर एक इसके अनुसार। हम्म, पर कुछ भी नहीं हो रहा है और व्याधि उधर है, व्याधि वात के स्थान में है, कुछ भी बाकी कुछ तकलीफ नहीं है पेशेंट को, तो चिकित्सा वस्ती होनी चाहिए।
हम्म, और कुछ है प्रश्न? आगे जाओ।
हाँ सर।
हम्म, दूसरा, दूसरा पॉइंट, अगर अनुक्त व्याधि जो है जिस आशय में है, हम्म, वो आशय जिस धातुओं से बना है उस धातुओं की चिकित्सा होनी चाहिए। हम्म, जैसे फॉर एग्जाम्पल कोई व्याधि लो, आपका अभी क्या लिया आपने, ब्रेस्ट कैंसर लिया है ना, हम्म, तो ब्रेस्ट कैंसर है, है ना, और वो कफ स्थान में है और उसकी जो गांठ है, ग्रंथि है, है ना, वो क्या है, वो मांस और मेद युक्त, इस प्रकार से अगर हमने निर्धारित कर दी तो चिकित्सा जो है वो मांस की, मेद की होनी चाहिए। हम्म, ठीक है। बहुत हिलने वाली जो ग्रंथि रहती है वो मेद की रहती है, और जो सुगठित रहती है, कठिन रहती है, वो मांस की रहती है। तो उस प्रकार से लंबन करता है मेद, ठीक है। तो अगर लंब लंबित है तो मेद की चिकित्सा होनी चाहिए, और ये है तो घटित है तो मांस की चिकित्सा होनी चाहिए। तो व्याधि जिस आशय में है उस आशय के, उस आशय के धातु, जिस धातुओं से वो आशय बना है उस धातुओं की चिकित्सा होनी चाहिए। तो एक बार उस धातुओं की चिकित्सा हो गई तो आशय अच्छा हो गया, तो आश्रयी जो है उसकी चिकित्सा हो जाती है। हम्म, ठीक है ना। जो आशय है उसकी चिकित्सा अगर हो गई तो आश्रय की चिकित्सा होती है। जैसे आ, कोई एग्जाम्पल लेंगे, हम्म, हम्म, जैसे फेफड़ों का कैंसर है, हा? या फिर फाइब्रोसिस ऑफ लंग्स है, ऐसा कुछ तो पकड़ेंगे। तो उसमें क्या हो गया, फेफड़े हैं, लंग्स है, है ना, तो शोणित फेन फुफ्फुस, तो शोणित के फेन से ये फुफ्फुस की निर्मित हुई है। सुश्रुताचार्य ने जो उत्पत्ति दी है अवयवों की, वो देखना। तो फेफड़ों पर अगर हमें काम करना है तो रक्त धातु पर ही काम करना है। हम्म, तो रक्त का प्रसादन करना है, शोधन करना है, क्या करना जो है रक्त का, वो क्या करना है, वो फेफड़ों पर काम आएगा। हम्म, बाकी की व्याधि प्रत्यनिक दवाई आप दे दोगे उसमें कुछ नहीं है, पर जो जो आशय है उस आशय के धातुओं की चिकित्सा होनी चाहिए। जैसे अ, टंग कैंसर है, अभी टंग ही ले लिया तो टंग कैंसर है, तो ये जिह्वा किससे बनती है, शोणित कफ शोणित मांस मांस मांसानाम सारहा, है ना। तो कफ की चिकित्सा, शोणित की चिकित्सा और मांस की चिकित्सा, ये तीन चिकित्साएं, ये तीन धातुओं को बल देने वाली चिकित्सा होनी ही चाहिए। हम्म, अब जीवा में कोई कैंसर आ गया और आपने हेतु अगर ढूँढने की कोशिश की और हेतुओं में कफ दुष्टिकर कुछ हेतु मिल गए तो आपको कफ की चिकित्सा करनी चाहिए, वमन करनी चाहिए। आपको रक्त दुष्टि की हेतु ज़्यादा मिल गए, अगर मिली है तो आपको वहाँ रक्त मोक्षण करना चाहिए, विरेचन करना चाहिए, वॉट करना चाहिए। हुँ? क्योंकि जो जिह्वा है वो कफ से बनती है, शोणित से बनती है, मांस से बनती है। और अगर आपको मांस दृष्टिजन्य कुछ हेतु मिल रहे, कौन से, जैसे मांसाशन कर रहा है, अति मांसाशन कर रहा है, अविधि अविदित मांसाशन कर रहा है, दिवास्वाप कर रहा है, इस प्रकार से कुछ हेतु मिल रहे, तो आपको मांस की चिकित्सा करनी चाहिए। वो व्रण बीण है उसको दग्ध करना चाहिए, ठीक है। अगर वो रक्त दृष्टिजन्य कुछ कारण ज्यादा है, हाँ, और जीवा में कुछ ऐसा ये आ गया, अधिमांस आ गया है, हाँ, रक्त दृष्टिजन्य कारण है और जीवा में ऐसा अधिमांस आया है, तो अगर आपने अग्नि अग्निकर्म कर दिया वहां पे, रक्त दृष्टिजन्य हेतु है और अग्निकर्म करने से क्या हो जाएगा, पाक हो जाएगा, व्रण हो जाएगा, ऐसे प्रकार हो जाएगा। तो उसके लिए हेतु कफ के होने चाहिए, मांस के होने चाहिए, उस प्रकार से होने चाहिए, तो उसमें आप अग्निदग्ध कर सकते हो, ठीक है। हम्म। तो जिस आशय में व्याधि है उस आशय के धातुएं हैं, उस धातुओं की चिकित्सा होनी चाहिए। हम्म, इसमें कुछ डाउट है क्या? जैसे वृक्क में कुछ बीमारियां हैं, तो वृक्क किससे बनता है? रक्त मेद प्रसादात, है ना। तो रक्त और मेद की चिकित्सा होनी चाहिए। हम्म, मेद का पोषण आमाशय से क्लेद से होता है वृक्क का, तो आमाशय में घृत जाना चाहिए, हम्म, वृक्क के चिकित्सा में, ठीक है ना। हाँ, मेद पर काम करना चाहिए, रक्त पर काम होना चाहिए, इस प्रकार से काम होनी चाहिए। हम्म हम्म, इसमें किसको डाउट है क्या? मैं अलग अलग एंगल बता रहा हूँ चिकित्सा के, अनुक्त व्याधि के। हम्म, उक्त व्याधि तो आपको आपको आएंगी, आप हेतुबद निकालोगे, गुण निकालोगे, उस प्रकार से काम करोगे। इसमें कुछ आपको लग रहा है, कुछ विचार चिंतन? तो इसलिए सुश्रुत की जो अवयवोत्पत्ति है वो देखो एक बार। हम्म, जैसे वृषण में कुछ बीमारियां हैं, वृषण में कुछ व्याधि, अनुक्त व्याधि कुछ हुई है, जो हम ग्रंथि हुई है इस प्रकार से, तो हमें मांस का विचार, अश्रुक का विचार, विचार, कफ का विचार और मेद का विचार, ये तीनों विचार, ये चारों विचार करने ही चाहिए। हम्म, और इन चारों के कुछ हेतु है क्या वो ढूंढने चाहिए, अगर है तो बंद करने चाहिए और उस प्रकार के पाचन देना, उस प्रकार से बल देना उस धातुओं को, ये करना चाहिए। देखो ये दोष है बढ़े हुए और ये धातुएं हैं, ठीक है। अब ये अगर वात बढ़ गया, वात वृद्धि हो गई और इसने किसी एक धातुओं के अंदर गया, मांस में गया, मेद में गया, रक्त में गया, तो रक्तगत वात हो गया, मेदगत वात हो गया, मांसगत वात हो गया। पर ये गतत्व कब आएगा? इस धातुओं का जब बल कम हो रहेगा, शैथिल्य रहेगा, दुष्टि रहेगी, कुछ भी रहेगा, तब आएगा। हम क्या कर रहे हैं? धातुओं को बल बढ़ा रहे हैं, चिकित्सा से। हाँ, हमें अनुक्त व्याधि पता ही नहीं है ये क्या है, तो हम क्या कर रहे हैं, हाँ ये मांस में गया है ना, तो हम मांस की ताकत बढ़ाएंगे। हम्म, हम मांस में जाने वाली दवाइयाँ मांस कामित्व का विचार करके मांस पाचक देंगे, मांसाग्नि बढ़ाएंगे, मांस में बल देने वाली दवाई देंगे। तो इससे क्या होगा, उस धातुओं का बल बढ़ेगा। तो ये व्याधि जो है वो आगंतुकी है, है ना, वो व्याधि क्या उस इसकी नहीं है, वो बना बनी हुई व्याधि है, बाहर से आई हुई व्याधि है। तो धातुओं का बल बढ़ने के बाद ऑटोमेटिक जो है वो व्याधि चली जाती है, हम्म, चले जाने की संभावना बढ़ती है। नहीं तो वो व्याधि उस धातु को और खराब करने की संभावना भी कम हो जाती है, अगर धातु का हमने बल बढ़ा, बढ़ा दिया तो। जैसे ब्लड कैंसर का पेशेंट है, हाँ, अब एक बहुत पेशेंट है हमारे पास, तो उसमें हम रक्त धातु को बल बढ़ाने वाली चिकित्सा दे रहे हैं। अब कैंसर तो जाने वाला नहीं है, ठीक है, बराबर है, तो उसकी दवाई देने से क्या हो रहा है, मार्कर ज्यादा बढ़ भी नहीं रहे, कम भी रहे और उसको तकलीफ भी नहीं कुछ हो रही है, हाँ, बहुत समय तक चल रही है चिकित्सा, या आप पे हो रहा है, ठीक है, पर रक्त धातु अच्छा कर रहे हैं हम। तो ऐसा काम कर सकते हैं आप बड़े बड़े कैंसर जैसे व्याधियों में, बड़े बड़े व्याधियों में उस धातुओं के बल बढ़ाने वाली चिकित्सा आप कर सकते हो, ठीक है। हाँ, और इसमें पाचन का रोल जो है बहुत महत्वपूर्ण है। रसपाचक है, रक्तपाचक है, मांसपाचक, ये ये उस उस धातुओं में धातुओं का अग्नि अच्छा कर देता है। तो जो दही जो कुछ दवाई आपने दी है वो दवाइयाँ झट से काम करती है उस धातु पर। हम्म, ठीक है, इसमें कुछ विचार है क्या आपके? हम्म, हाँ, थायराइड व्याधि में लाक्षणिक रसक्षय हाँ। पूछो आप डायरेक्ट प्रश्न पूछो। हाँ वही कांचनार गुगुल जैसा विचार। हाँ देखो, थायराइड है आपको, ठीक है, किसी को, पेशेंट को, और पेशेंट, मैं इसलिए मैं बोल रहा हूँ ये क्योंकि ये हर टाइम प्रश्न आते ही है। थायराइड का विचार कैसे करें, ये फाइब्रॉइड का विचार कैसे करें, ये इसका विचार कैसे करें, उसका विचार कैसे करें, अलग अलग मॉडर्न के डायग्नोसिस आते हैं और उसके विचार कैसे करें। व्याधि जिस स्थान में है, जिस दोष के स्थान में है, उस उस दोष की पहली चिकित्सा होनी चाहिए। तो ये कफ स्थान है, वमन पहले होना चाहिए। वासंती का भी वसंत ऋतु है, चैत्र तक वसंत कफ जो है वो प्रकोप तक जाएगा, चय पूर्वक प्रकोप हो जाएगा, और चैत्र महीना में, हाँ, एक दो महीने के बाद जो है वमन होना चाहिए थायराइड के पेशेंट का।
हम्म, थायराइड के पेशेंट में क्या होना चाहिए? वमन पहले होना चाहिए, हाँ, क्योंकि ऊर्ध्वांग है, शोधन होना चाहिए कफ का। फिर बाद में शमन चिकित्सा दे दो, वो दे दो, वो दे दो, आपके आयुर्वेदिक के अनुसार डायग्नोस करके चिकित्सा दे दो। हम्म, पर शोधना अगर व्याधि बहुत देर समय तक है, ठीक है, लक्षण ले, बहुत से लक्षण लेकर है, रुग्ण बलवान है, ऐसा अगर है तो शोधन चिकित्सा होनी चाहिए। हम्म, तो थायराइड के जो जो पेशेंट है, अच्छे खासे पेशेंट है, उनको तो वमन चैत्र महीना में देने चाहिए। हम्म, और बाद में उसका वो निदान आप कुछ भी करो, आपका निदान क्या होता है उसके निर्भर है, हाँ? वो आगे मैं बोलूंगा। और हम्म, इसमें कुछ पूछना है क्या किसी को? ये बहुत बेसिक चीजें हैं, पर ये मालूम होकर भी हम क्या करते हैं, अनुक्त व्याधि अगर आने के बाद हम पूछते हैं इसको उसको, और कोई तो फिर बताता है अरे इस व्याधि में तो ये ड्रग बहुत ही कारगर है, तो ऐसा कुछ नहीं होता। हम्म, आधुनिक व्याधि के जो निदान है, आधुनिक निदान है, उस पर कोई आयुर्वेदिक द्रव्य एक पेशेंट में कारगर हो सकता है, दूसरे में नहीं हो सकता है, तीसरे में हो भी नहीं सकता है, चौथे में और हो सकता है, ऐसा है। हम्म, तो ऐसे आ, इसमें मत फंस, फंसना है हमें, हमें सिद्धांत के आधार पर जाना है। हम्म, आगे और किसी को कुछ प्रश्न है क्या? हम्म, मैं आपको प्रश्न इसलिए पूछ रहा हूं कि ये टू वे हो। हम्म, हम्म। कोई अनुक्त व्याधि आ गई और आपको प, पता ही नहीं चल रहा इसका करे क्या, हम्म, कुछ अलग सा ही निदान आ गया उस व्याधि का, उस व्याधि का गूगल सर्च कर दो। पहले तो बोला मैंने स्थान का विचार कर दो ना, दूसरा है इस, जिस आशय में व्याधि है, अगर गर्भाशय में कुछ फाइब्रॉइड है, हैं, तो गर्भाशय को पहले कहाँ है, वात के स्थान में, चिकित्सा बस्ती होनी चाहिए पहली बात। दूसरा, गर्भाशय जो है वो मांस घटित अवयव है, तो चिकित्सा मांस की होनी चाहिए। हाँ, तो मांस, हाँ, तो मांस में गॉल ब्लैडर स्टोन, ये सभी में यही है, कोई भी, इसलिए बोल रहा हूँ गॉल ब्लैडर स्टोन का हमें निदान गॉल ब्लैडर स्टोन करना ही नहीं है। हम्म, हम जो पित्ताशय बोलते हैं वो गॉल ब्लैडर है ही नहीं आयुर्वेद में। हाँ, ठीक है, तो आगे की बात ही नहीं होती। हम्म, गॉल ब्लैडर स्टोन देखना ही नहीं है हमें, क्या देखना है, शूल हो रहा है तो हमें उदर शूल की चिकित्सा देनी चाहिए। यूएसजी में जो डायग्नोस हुआ है वो उस डायग्नोसिस के आधार पर अगर आप करोगे ना, बस दिमाग ही आपका गर्म हो जाएगा, बाकी कुछ होगा ही नहीं। हम्म, चिकित्सा करते समय आपको एकदम ईज में चिकित्सा करनी आनी चाहिए। दिमाग में कुछ भी ऐसा ये नहीं होना चाहिए अरे क्या करूं क्या करूं, ये हो रहा है ये बराबर है क्या, ये हो रहा है ये गलत है क्या, ऐसे जो कॉन्फ्लिक्ट है वो नहीं आने चाहिए।
तो इसलिए सिद्धांत के आधार पर चिकित्सा करें। या किसी ने बोला अरे ये ये करो, मिक्स कर दो, गॉल ब्लैडर में दे दो, ये ये ठीक है, वो उसका अनुभव है, उस वैद्य का अनुभव है, पर हमें जो है सिद्धांत के आधार पर देना चाहिए। हम्म, अगर गॉल ब्लैडर स्टोन है, कुछ भी दर्द कर रहा है ना, कुछ भी तकलीफ नहीं, पेशेंट का खान पान बराबर से है, कुछ भी हेतु नहीं, पेट साफ हो रहा है, सब कुछ हो रहा है, तो कुछ भी सोचना ही नहीं है हमें, चाहे वो ए-, एक सेंटीमीटर हो, डेढ़ सेंटीमीटर, कुछ भी ना। मल अच्छा है, अच्छा है, अग्नि अच्छा है, अच्छा है, हजम अच्छा होता है, अच्छा होता है, पेट साफ अच्छा होता है, अच्छा होता है, कुछ तकलीफ है, कुछ भी तकलीफ नहीं, तो हमारे वो स्वस्थ है। हम्म, ऐसा अगर सोचोगे तो आपके पास कोई भी कठिन अनुक्त व्याधि आने दो, आपको कुछ टेंशन ही नहीं आएगा किसी बात का, हम्म, चिकित्सा का। ठीक है। हम्म, आगे किसी को प्रश्न है, प्रश्न है तो डायरेक्ट आप पूछो, ये चालू करके, माइक चालू करके। हम्म, तो दो चीजें हमने देख ली अभी। हम्म, क्या क्या देख लिया, क्या देख लिया, कोई बताए? हम्म, दो सिद्धांत देख लिए अनुक्त व्याधि के। अनुक्त व्याधि अगर आ गई क्लिनिक में तो क्या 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 करना है। पहला एक तो
स्थान देखना है सर।
व्याधि।
हाँ, एक तो जिस स्थान में व्याधि है उस स्थान की चिकित्सा करनी है। अगर रुग्ण बलवान हो तो शोधन चिकित्सा करनी है उस स्थान की, जैसे ऊर्ध्व स्थान में हो तो कफ वमन, वमन करना है, अधो स्थान में हो तो बस्ती करनी है, हम्म, ये करनी है अगर बलवान हो है तो। <clears throat> दूसरी, दूसरा पॉइंट क्या है?
व्याधि आश्रय।
हाँ, यस, क्योंकि हमारा सिद्धांत है कि आशय की चिकित्सा हो गई तो आश्रय की चिकित्सा हो जाती है, ठीक है ना। घर है तो घर में झगड़े नहीं होने चाहिए, तो हर आ, इंसान को क्या कर सकते हैं हम, उसको अच्छा बना सकते हैं, हाँ? नहीं तो घर को ही अच्छा बना सकते हैं। तो ऐसा ऐसा है आशय आश्रयी भाव। हाँ, तो एक की चिकित्सा हो गई तो दूसरी की चिकित्सा हो सक होती है। हर टाइम ऐसे ही होगा ऐसे भी नहीं, कईयों में कुछ ये भी आएगा, पर ये मूल सिद्धांत है आयुर्वेद के। हम्म, ठीक है, आगे
धातु बल्य चिकित्सा।
हम्म, धातु बल्य चिकित्सा करनी है। कोई भी व्याधि, व्याधि है, देखो ये मांस धातु है, अच्छा मांस धातु है, हाँ, कोई अनुक्त व्याधि आ गई और मांस धातु में गई और वहां फाइब्रोमा हो गया। अब ये फाइब्रोमा तो ये मांस धातु का है ही नहीं, है ना, मांस धातु का ये प्राकृत स्वरूप नहीं है, तो ये आगंतुकी है, वहां आ गया है वो। हम्म, तो अगर मांस को अच्छा किया, वहां का अग्नि अच्छा किया मांस धातु का, तो क्या होगा, ये धातु बल तो अच्छा होगा, ताकि ये जो फाइब्रॉइड की संप्राप्ति आगे की बनने वाली है वो रुक जाएगी, और जो बनी है वो भी नाश करने की क्षमता आ भी सकती है ना आ भी सकती है, अभी बता नहीं सकते क्योंकि व्याधि बल कितना है उस पर निर्धारित रहेगा। तो हमें पहले धातुओं का तो बल बढ़ाना चाहिए। हम्म, कई बार क्या होता है धातुओं पर विचार नहीं होता और व्याधि प्रतिनिक दवाइयां चालू रहती चालू रहती चालू रहती, तो उससे होता क्या है, कभी कभार धातु इतने बलवान नहीं होते तो वो व्याधि बढ़ जाती है उस धातु में, क्योंकि धातुगत गई रहती है, है ना। तो इसलिए धातुओं के धातुओं का बल बढ़ाने की चिकित्सा करनी चाहिए, है ना। ये ये अगर चार पांच पॉइंट आपने दिमाग में रखे ना, तो कोई भी आपके पास कोई भी बड़े बड़े नाम वाली कोई भी अनुक्त व्याधि आने दो, आप चिकित्सा कर पाओगे। हम्म हो गए दो पॉइंट हो गए,
तीन हुए सर।
तीन हो गए, हम्म तीन हो गए, ठीक है।
हाँ, व्याधि स्थान, व्याधि आशय और धातु बल्य चिकित्सा।
धातु बल्य चिकित्सा, हाँ, ये ये तीन बहुत महत्वपूर्ण है, हम जो प्रैक्टिस में यूज करते हैं ये तीन ही पॉइंट यूज करते हैं। हाँ, तीन पॉइंट लेने ही लेने। हम्म और आपको जस्टिफाई करने आ, आती है ट्रीटमेंट। फिर जब आपके पास उस प्रकार का अनुक्त व्याधि आ गया और आपने बोला नहीं मैं वमन देने वाला हूँ, तो आप क्यों बाबा वमन देने वाले हो, है ना। उस चिकित्सा को आपको जस्टिफाई करने आता है, क्योंकि वो व्याधि व्याधि जो है वो कपस्थान में हुई है, स्थान की चिकित्सा पहले होनी चाहिए, ऐसा सिद्धांत है, इसलिए हम वमन दे रहे हैं। रुग्ण बलवान है, सर्वसंपूर्ण लक्षण है, बहुदोषावस्था है, इसलिए हम वमन दे रहे हैं। ये जस्टिफिकेशन है, ये हर टाइम ट्रीटमेंट में आना ही चाहिए। मुझे लगता है उन्होंने यूज किया था, मुझे लगे लग रहा है, ऐसा ये ये वाक्य जो है वो नहीं रहने चाहिए चिकित्सा में। हाँ? ठीक है। तीसरा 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 पॉइंट ना, दो तीन हो गए ना, चौथा पॉइंट। चौथा पॉइंट जो है कि कोई भी व्याधि है, अनुक्त व्याधि है, तो आपको जो कुछ शास्त्र में वर्णित पंद्रह सोलह जो कुछ व्याधियां हैं उनके पूर्व रूप जो है वो अच्छे मालूम रहने चाहिए। हम्म पूर्व रूप लक्षण जो है आपको मालूम रहने चाहिए। कभी कभार वो अनुक्त व्याधि जो है एक आध दूसरा पूर्व रूप जो है वो दिखाता है, दिखाती है व्याधि। हम्म वो अनुक्त व्याधि जो है वो एक आध दूसरे पूर्व रूप दिखाती है। हम्म और वो पूर्व रूप अगर आपको पांडु के मिल गए, रक्तपित्त के मिल गए, या फिर किसी के मिल गए, तो आपको उस पांडु की, उस रक्तपित्त की चिकित्सा करनी है। सिंपल। हम्म अगर कोई अनुक्त व्याधि है और उसको वो किसी ज्वर के पूर्व रूप दिखा रही है, हम्म या फिर पांडु के पूर्व रूप दिखा रही है, रक्तपित्त के पूर्व रूप दिखा रही है, अर्श के पूर्व रूप दिखा रही है, किसी के भी पूर्व रूप अगर वो दिखा रही है वो अनुक्त व्याधि, सभी दिखाएगी ऐसा नहीं है, पर एक तीन चार तीन चार दिखा रही है, बाकी कुछ भी लक्षण नहीं है, बाकी कुछ पेशेंट ओके है, पर ऐसे दो तीन पूर्व रूप दिखा रही है वो अनुक्त व्याधि, तो हमें वो व्याधि पकड़कर कौन सी शास्त्र में वर्णित जो व्याधि है वो पांडु है, रक्तपित्त है, वो व्याधि है, ऐसा पकड़कर जो है हमें चिकित्सा करनी करनी है, चाहे वो कोई भी अनुक्त व्याधि। हीमोफीलिया है, एक हीमोफीलिया का पेशेंट है मेरे पास, तो उसका उसका पूर्व रूप में ही ये था, रक्तपित्त के दो पूर्व रूप थे उसमें, हाँ, सदनम था और शीतकामित्व था। तो उसको अभी इसकी रक्तपित्त की चिकित्सा चल रही है, तो यहाँ पे है चिकित्सा चल रही है, पर वो फैक्टर के इंजेक्शन लेने लगे, वो अभी वो इंजेक्शन प्रोलॉन्ग हो गए, दो महीने के इंजेक्शन अभी साल साल में गए हैं। तो क्या किया हमने, वो व्याधि के व्याधि के जो लक्षण है वो किसी हमारे व्याधि के पूर्व रूप से लक्षण से कुछ मिल रहे हैं क्या वो देखना, और उस प्रकार से अगर मिल रहे तो वो व्याधि उठानी और उसमें वो थोड़ा पढ़नी वो व्याधि और उस व्याधि की चिकित्सा देनी, खत्म। बराबर है? हम्म, ये अलग अलग एंगल है। अनुक्त व्याधि आपके पास आने के बाद करना क्या है ये बताने के लिए अलग अलग एंगल है। हम्म, कभी कभार थोड़े से लक्षण लेकर आएगी, कभी कभार कुछ भी लक्षण नहीं लेकर आएगी, तो पहले के दो तीन जो सिद्धांत मैंने बोल दिए हैं वो अप्लाई करने हैं। पर कभी कभार एक दो पूर्व रूप तीन लक्षण ऐसा लेकर वो आएगी व्याधि, अनुक्त व्याधि, तो क्या करना है, ये काम करना है। उसमें पांडु में बिठाना, रक्तपित्त में बिठाना, ये जो अलग अलग संप्राप्तियां शास्त्र में वर्णित की है वो मैक्सिमम बेस्ट ऑफ बेस्ट संप्राप्तियां हैं व्याधियों की। हम्म, इसमें कहाँ पर तो बैठ जाती है वो लक्षण के अनुसार, ठीक है। हम्म, इसमें कुछ डाउट है? हम्म, इसमें कुछ पूछना है आपको? हम्म, आगे जाता हूँ। हम्म, अभी अभी के पॉइंट इतने ये नहीं है, पर पहले जो है वो बहुत महत्वपूर्ण है, ये यही पॉइंट जो है इसको ध्यान रखना है अनुक्त व्याधियों में। कभी कभार आपको लक्षण भी नहीं दिखेंगे, पूर्व रूप भी नहीं दिखेंगे, हम्म, कुछ भी नहीं दिखेगा, पर उस पेशेंट का आपने हेतु अगर ले लिए तो आपको सिंपल पॉइंट है एक्चुअली, ये इसमें लेक्चर देने की जरूरत है क्या नहीं मुझे भी नहीं मालूम, पर प्रश्न जब मेरे पास आते हैं कि ये ऐसा ऐसा माइकोसिस है, ये ऐसा ऐसा फाइब्रोसिस है, ये ऐसा ऐसा डायग्नोस किया है और उसकी चिकित्सा क्या करें, तो ये क्या करे जो प्रश्न बार बार आते हैं ना, उसके लिए ये जो है लेक्चर में बता रहा हूँ। इसमें कुछ बड़ा ऐसा कुछ है ऐसा नहीं मुझे लग रहा है। हम्म, तो दूसरा है कि व्याधि के लक्षण नहीं दिख रहे हैं, कुछ भी नहीं दिख रहा है और हम्म, पता ही नहीं चल रहा है क्या करें, तो उस पेशेंट के डिटेल केस हिस्ट्री लेनी है सुबह से लेकर शाम तक। हाँ, और आपको वात वृद्धि के हेतु, पित्त वृद्धि के हेतु और कफ वृद्धि के हेतु, हाँ, पूरे निकालने हैं पेपर पर। हम्म, जो जो ग्रंथोक्त हेतु है और जो जो अभी के हेतु है, हाँ, ऐसे हेतु निकालने हैं और लाइन में उनको पूछते जाना है। और उसको आपको अगर दिख रहे कि इसमें अरे इसमें रक्त दुष्टि के हेतु है, इसमें रक्त के द्रव गुण बढ़ाने वाले हेतु है, इसमें रक्त के तीक्ष्ण उष्ण गुण बढ़ाने वाले हेतु है, ऐसा अगर दिख रहा है, मिल रहा है ऐसा, तो उस वो संप्राप्ति कौन से व्याधि की संप्राप्ति है शास्त्र में, उस की चिकित्सा कर दो। मतलब ऐसे से अगर संप्राप्ति आपको मिल जाए, जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं बताता हूं, पता चलेगा।
जैसे कोई मद्यपान बहुत करता है, हाँ, तीखा बहुत खाता है, इस प्रकार से हेतु है। हाँ, व्याधि कुछ और ही है, रक्तपित्त नहीं, व्याधि कुछ अनुक्त व्याधि हो गई उसको, कुछ तो कोई तो अंदर का कैंसर वैंसर हो गया, कुछ तो अलग से हो गया। और हेतु इस प्रकार से दिख रहा है सब कुछ कि मद्यपान कर रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है, है ना? तो रक्त का द्रव गुण, तीक्ष्ण गुण, उष्ण गुण ऐसे बढ़ाने वाली कुछ चीजें कर रहा है और व्याधि कोई अलग ही हुई है, ठीक है, रक्तपित्त नहीं हुई, कोई अलग ही व्याधि हुई है। तो हमें क्या करना है, रक्तपित्त में जो जो चिकित्साएं हैं उसका विचार करके रक्तपित्त की चिकित्सा करनी है। हम्म, क्यों? क्योंकि हेतु उस प्रकार से व्याधि को निर्देशित करते हैं, वो व्याधि होने की संप्राप्तियां करने की कोशिश करते हैं। इसीलिए हमें कभी कभी प्रेजेंटेशन बदल जाता है, वही संप्राप्ति शास्त्र में वर्णित संप्राप्ति दुष्य जो है अलग लेकर आती है और व्याधि अलग हो जाती है, है ना? पर वो ट्रैक जो है वो सेम ही है, है ना? रक्त का द्रवगुण, तीक्ष्ण गुण, उष्ण गुण बढ़ाने वाला, तो हमें वासा का प्रयोग करना है, जो कुछ प्रयोग करना है वो करना है। कई पेशेंट रहते हैं जो बहुत धूम्रपान करते हैं, तो ये धूम्र जो है वो रुक्ष गुण का है, तीक्ष्ण गुण का है, तो ये भी रक्त बढ़ा, ये भी रक्त खराब करने वाला हेतु है, ये भी पित्त खराब करने वाला हेतु है, पर यहाँ रुक्ष गुण का ज्यादा है, बराबर है ना? यहाँ रुक्ष गुण ज्यादा है, तो हमें क्या करना है, ये संप्राप्ति कहाँ घटी है, पांडु में घटी है, तो पांडु की, पांडु के घृत का प्रयोग यहाँ करना है। जैसे किसी को स्मोकिंग कर रहा है और उसको कुछ तो ब्रेन की समस्या हो गई, कुछ तो कुछ भी गड़बड़ हो गई, और हेतु हमें बलवान हेतु जो दिख रहा है वो स्मोकिंग दिख रहा है, इस प्रकार से दिख रहा है, तो क्या करना, पांडु के जो कल्प है वो यहाँ प्रयोग करना, ठीक है। तो ज्यादा से ज्यादा आप जो जिस प्रकार से संप्राप्ति हो रही है उस संप्राप्ति के नजदीक जा सकते हैं, उस संप्राप्ति भंग करने की जो क्षमता है वो आपके द्रव्य में रहती है। हम्म, ये जो है विचार करने हैं। समझ में आ, आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ?
हाँ सर।
हम्म, जैसे फॉर एग्जाम्पल, अब देखो बहुत एग्जाम्पल है, मैंने ऐसे कुछ प्लान करके नहीं लेक्चर ले रहा हूँ तो इसलिए मैंने निकाले नहीं एग्जाम्पल कि अ, देखो अ, किसी को मलबद्धता और इसकी ये है, हाँ, पेट नहीं साफ होता, ऐसा कुछ है। हम्म, ये कॉमन एग्जाम्पल है जो आपके ओपीडी में आता है। और वो बोल रहा है, हमें बोल, हमने देखा कि अर्श है क्या, बोल रहा है नहीं अर्श है। हम्म, बाकी कुछ तकलीफ है क्या, कुछ भी नहीं है तकलीफ, पेट साफ नहीं होता, हाँ ऐसा है। और उसने स्कोपी भी कर ली फिर भी अर्श नहीं है, इस प्रकार से है। और तकलीफ क्या है, पेट साफ नहीं होता। और हेतु हमने देखे तो कुछ भी नहीं, हेतु नहीं है, सिर्फ वो बोल रहा है कि मैं वाहन प्रवास करता हूँ, पचास पचास साठ साठ किलोमीटर मुझे बाइक से जाना पड़ता है। अब ये हेतु किसका है, अर्श का है। अर्श है क्या नहीं है, पर अर्श की चिकित्सा करो, दे दो उसको हरीतकी दे दो, सुरण दे दो, कुछ देना है दे दो, दे दो।
ठीक है ना? हाँ, ये फॉर एग्जाम्पल के लिए मैंने बोल दिया। हम्म, तो जिसको समझ में नहीं आता और हेतु किसी ग्रंथोक्त व्याधि के दिखाते हैं टिपिकल, हम्म, तो अगर उस प्रकार से हेतु दिखा रहे हैं तो ग्रंथ में वर्णित उस व्याधि की चिकित्सा करनी है। हम्म, ठीक है, ये हर टाइम प्रैक्टिस में ध्यान रखना है। ठीक है, कितने पॉइंट हो गए हमारे?
पाँच।
पांच हो गए। हाँ हाँ, कौन से कौन से हो गए, फास्ट बोलो।
स्थान, आशय, धातू, पूर्वरूप, रूप, संप्राप्ती त्याच्याशी जोड जोडून घ्यायचं.
हाँ हाँ हाँ, अब लास्ट पॉइंट, लास्ट लास्ट देखेंगे। हाँ, अगर अनुक्त व्याधि कोई भी है, हम्म, और वो अनुक्त व्याधि, हाँ, कुछ वो पर्सन, व्याधि नहीं, वो जो रुग्ण है वो कुछ उपशय अनुपशय बता रहा है, बाकी कुछ भी हेतु नहीं है, बाकी कुछ भी पीछे का आपने पूछा कुछ भी नहीं मिल रहा है, हाँ, ना कोई हेतु मिल रहा है, ना कुछ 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 भी नहीं मिल रहा है, हम्म, ना किसी से रिलेशन हो रहा है किसी आयुर्वेदिक इससे, ना हेतु दिख रहा है, ना कुछ भी दिख रहा है, ऐसे व्याधि में बोल रहा हूँ। तो ऐसे व्याधियों में वो पेशेंट उपशय अनुपशय जो बताता है, हम्म, उसके आधार पर चिकित्सा करनी है। जैसे फॉर एग्जाम्पल कोई पेशेंट आ गया मेरे सामने, उसको कुछ तो कैंसर वेंसर है, कुछ भी है पेट में, जो कुछ है, स्थान का विचार मैंने कर दिया, धातुओं का विचार कर दिया, सब कुछ विचार कर दिए, वो सब मैंने कर दिया, और पेशेंट बोल रहा है कि मुझे ठंडी में रहना अच्छा नहीं लगता, एसी लगाए तो अच्छा नहीं लगता, फैन लगाए तो अच्छा नहीं लगता, हाँ, जितना कंबल लूँ उतना अच्छा लगता है, गर्म चीज़ें पीऊँ उतना अच्छा लगता है। ठीक है, तो ये उपशय और अनुपशय जो चीज़ें हैं बहुत महत्वपूर्ण होती है कि हमें चिकित्सा सिद्धांत देने के लिए। ऐसे पेशेंट को हमें अगर हमने अगर शीत ट्रीटमेंट दी, शीतवीर्य की, तो क्या होगा, शायद गलत हो जाएगा। तो शरीर जो है, अगर शरीर में कोई भी अनुक्त व्याधि है तो शरीर उस प्रकार के लक्षण दिखाता है और उस प्रकार से उस प्रकार की क्या करता है, इच्छा व्यक्त करता है, प्रीति व्यक्त करता है। हाँ, हमारे यहाँ तीन प्रीतियां रहती है। हम्म, अगर ये, ये आउट ऑफ द बॉक्स है प्रश्न, ये बताना, पर दोष, दोष की प्रीति रहती है, कौन सा दोष बढ़ गया उसके अनुसार, वात बढ़ गया तो बूढ़ा बूढ़े लोग क्या बोलते हैं, अरे फैन बंद करो, ठंडा ये बंद करो, वो बंद कर दो, है ना। तो दोष के अनुसार प्रीति रहती है। धातु के क्षय की वृद्धि के अनुसार प्रीति रहती है। मांस क्षय जो रहता है ना, उसको कब जाके खाऊ मांस ऐसा लगता है, लिटरली लगता है, तो वो मांस की प्रीति, या फिर रक्त धातु जब कम रहता है तो अम्ल सेवन की प्रीति, ये जो रहता है वो, तो धातु की प्रीति रहती है। और एक धातु सारसारता की भी प्रीति रहती है, बचपन से जिस धातु में ये है उस प्रकार से वो बच्चा मधुरी खाता है, तिखाई खाता है, उस प्रकार की प्रीति रहती है। तो इस प्रकार से तीन प्रीतियां रहती है। तो यहाँ अभी हमें वो नहीं छेड़, हमें क्या देखना है कि उसको जिस प्रकार से, जिस चीज से, जिस गुण की द्वेष है, जिस गुण का, जिस गुण की प्रीति है, उस गुण का विचार करना चाहिए हमें।
हम्म, पेशेंट बोल रहा है मुझे लगता है कि बहुत भूख लगती है, मुझे जित-, जितना खाऊं उतना अच्छा लगता है, खाऊं उतना अच्छा लगता है, तो समझना चाहिए कि अग्निवृद्धि है। हाँ, उसको संतर्पण करने की जरूरत है, गुरु आहार देने की जरूरत है, है ना। तो ये, ये हमें सोचना चाहिए। हम्म, तो उस प्रकार से द्वेष किस, द्वेष किस गुण का है, द्वेष कुछ दोष का है और इच्छा प्रीति किसकी है, इस प्रकार से जो है वो विचार करके हमें चिकित्सा में उस प्रकार के बदलाव लाने हैं। हम्म, पेशेंट बोल रहा है कि मुझे अ, इस प्रकार से गर्म चीजें अच्छी है तो स्नेहन स्वेदन कर दो, अच्छा उसको लग रहा है। तो शरीर खुद बताता है, ऐसे नहीं होता कि शरीर में कुछ अलग गतिविधि चालू है और पेशेंट को कुछ अलग ही लगता है, ऐसे नहीं होता। इतना शरीर हमारा बनाया है ना भगवान ने, तो उस प्रकार से वो काम करता है। जैसे दोष भी बढ़ते हैं तो एक तो अधोभाग से जाएंगे, नहीं तो ऊर्ध्वभाग से जाएंगे, ऐसे शरीर में बैठे बैठे नहीं रहेंगे, हम्म, कहाँ से तो निकल ही जाएंगे, ठीक है ना। तो उसी प्रकार से, हम्म, तो ये जो पांच छह फैक्टर है, अगर इसका आपने लिख लिए और इसका रोज चिंतन कर लिया और जब प्रैक्टिस में रोज बैठोगे पांच छह जितने बोले मैंने फैक्टर, तो कोई भी आने दो व्याधि, कोई भी फाइब्रोसिस आने दो, कोई भी कैंसर आने दो, कोई भी कुछ भी कैसे भी आने दो व्याधि, हम्म, ये इनमें किस, ये इस पांच छह सिद्धांतों में बैठेगी ही बैठेगी, है ना। एक तो ऊर्ध्वभाग में होगी, मध्यम भाग में होगी, नहीं तो अधोभाग में होगी। एक तो किसी स्थान में होगी, फेफड़ों में होगी, रक्त में होगी, में, जिह्वा में होगी, किसी किसी स्थान में होगी, कर्ण में होगी, किसी स्थान में होगी, है ना। तो कर्ण में होगी तो आपको क्या करना है, कर्ण जो है वो क्या है, ऊर्ध्वग है, है ना, तो आपको वमन दे सकते हो आप। पर यही, पर यही कर्ण जो है वो वात का भी स्थान है, तो वमन देते समय सोचना भी है कि वमन देने के बाद भी वात प्रकोप होगा, व्याधि अगर वात की है तो वो वमन नहीं देना है फिर। हाँ, वहां कुछ अधिमांस है, कर्ण, कर्ण में कुछ ये आ गया है, हाँ, ऐसा कुछ है, व्याधि भी कफ दोष दिखा रही है, स्थान भी कफ का है, तो वमन पहले होना चाहिए। समझ में आ रहा है? इसमें थोड़े बदलाव आएंगे। हम्म, हाँ, समझ में आ रहा है ना मैं क्या बोल रहा हूँ? हम्म, नासार्बुद है और बार बार आ रहा है, आपने वो अग्निकर्म किया, कुछ भी किया, बार बार आ रहा है, चिकित्सा पहले वमन होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि ये मांस का स्थान है, अर्बुद कफ की व्याधि है, स्थान कफ का है, तो चिकित्सा पहले वमन होनी चाहिए। हम्म, वमन करोगे तो संप्राप्ति भंग होगा उस अर्बुद का। समझ में बात आ रही है?
Yes sir.
हाँ, इसमें कुछ आपको लग रहा है प्रश्न? देखो अब, अब ये, ये पॉइंट अगर लेकर बैठोगे क्लिनिक में, कोई भी मॉडर्न की व्याधि ले लो, डेविडसन ले लो, कौन सा भी पन्ना ये कर दो, पलटो और उसमें से कौन सी भी व्याधि निकालो और इस पांच छह में बैठती है क्या देखो। हम्म,
सर एक विचारायचं आहे मला.
हम्म, जा बस.
हॅलो हा सर अ, सर आता तुम्ही
बोला ना.
आता तुम्ही म्हटले की नासार्बुद म्हणा किंवा कर्णगत व्याधी म्हणा अ, कफाच्या स्थानात आपण वमन द्यावं तर मग लहान मुलांमध्ये कशी चिकित्सा करता येईल?
हम्म. हाँ, लहान मुलांमध्ये नाही, लहान मुलांचं वयच कफाचं आहे, है ना?
म्हणजे का? हं, हं.
लहान मुलांमध्ये वय कफाचं आहे. लहान मुलांमध्ये लहान बच्चों में जो व्याधियाँ होती है तो ज़्यादातर बहुत सिंपल होती है, क्योंकि वो कोष्ठगति दोष रहते हैं। हम्म? तो इसीलिए बच्चों में बोला है कि क्या बोला है, स्निग्धा एव सदा बाला घृतम क्षीरम निषेविणाम तस्मात् उल्लेखनम। उसमें भी वमन बोला है उन्होंने, सद्यो वमन बच्चों में। अगर कफोत्क्लेश हो, प्रसेक हो, लालास्त्रा हो, ऐसा हो रहा है तो उल्लेखनम मीन्स वमन करना है, उंगली डाल के निकालना है। तो अगर ऐसे बच्चों में, अब देखो वसंत ऋतु है, बच्चों में अभी कफ और संचिति दिखती है, हाँ, हमें हमें में इतनी नहीं दिखती पर उनमें जो पहले से दिखती है। तो ऐसे अभी बच्चे में जिस जो अगर रात को खा ये रहा है, कास हो रहा है, हाँ, कफ निकल रहा है, ऐसे हो रहा है, तो सुबह नहाते समय स्नेहन स्वेदन करना है उरस्थान में और उल्टियाँ निकालनी है, तो झट से कफ निकल जाता है। आगे की चैत्र महीना तक जो संप्राप्तियाँ बनने वाली है कफ की, हाँ, निमोनिया ये वो क्या क्या आइटिस बीटिस बनने वाला है, कुछ भी बनती नहीं, क्योंकि हमने हाँ अभी से ही ये कर दिया।
अ,
तो इसलिए दो बार वाग्भटाचार्य ने बच्चों में दिया है कि उनको उनमें वमन करना चाहिए। एक है ना, दिया है ना?
हो सर, फक्त अ, म्हणजे अंगुलीनेच करता येईल की आपण यष्टी वचेचं चाटण वगैरे पण काही देऊ शकतो?
हम्म। हाँ नहीं, उत्क्लेशित अवस्था रहती है, उत्क्लेशित अवस्था रहती है, सिर्फ उंगली करके वो निकालनी रहती है। थोड़ा सा गर्म पानी दे दे दिया जाए तो वो स्त्यानता निकल जाती है कफ की। हाँ निकल गई तो उल्टी निकाल कर कफ निकल जाता है। एक बार एक बहुत नहीं करना रहता है, जब जब ऐसे अवस्था है एक ही उल्टी करनी है, क्योंकि उनमें बल कमी है, बल कम है ना, बराबर है ना। और शोधन चिकित्सा वमन, अगर वो सद्य वमन फिर भी हो गया तो वो भी क्या है, तीक्ष्ण उपचार है, हाँ, तो उससे भी थकान महसूस होती है, इसलिए स्नेहन स्वेदन करना है।
ओके.
और स्नेहन स्वेदन मीन्स गर्म पानी से ये करना है और उल्टी निकालनी है। अगर ऐसे बच्चों में अभी किया आपने तो अभी दो महीने में जो होने वाला प्रकोप है कफ का, हाँ, अभी आपको चयपूर्वक दिखेगा थोड़ा थोड़ा बच्चों में, थोड़ा सा कफ है, थोड़ा खांस रहा है, फिर आप चाटन दोगे, ये दोगे, वो दोगे, अभी दिखेगा। अभी दो दो ऋतु जो है अभी दो महीने में बहुत बढ़ने वाला बढ़ेगा, जैसे ये गर्मी बढ़ेगी वैसा, है ना। तो उससे अच्छा अभी अभी थोड़ा थोड़ा कर दो। हम्म हम्म, बोलो, पूछो डायरेक्ट प्रश्न।
तर आता हे मुलांना जरी असं सांगितले मुले उलटी आल्यासारखं होतं आणि त्यांना जर आपण केलं मग संसर्जन कर्म त्यांच्यात कसं आपण बघायचं?
नाही.
छोटी मुलं असतात त्यामुळे.
संसर्जन कर्माची गरजच नाहीये, काहीच गरज नाहीये. आपण सद्योवमन करतोय. सद्यवमन ही काय शोधन शोधन करत नाहीये आपण, फक्त आमाशयातला दोष बाहेर काढतोय उत्क्लेशित, जो पहिले जो पहले से आने वाला है दोष, उनको सद्य वमन तत्रोत्कृष्टे समुत्कृष्टे कफे प्राय चले मले, वो नीचे ऊपर ही आ रहा है, ठीक है ना। हम क्या कर रहे हैं, सिर्फ निकाल रहे हैं वो बाहर, ठीक है?
म्हणजे त्यांचं डेलीचं दूध वगैरे असलं तरी आपण त्यांना नंतर पण देऊ शकतो सगळं ते.
हाँ हाँ। हम्म। उनका दोष पहले से कफस्थान भरा रहता है, फिर इस अभी ये ऋतु में कफस्थान भरा रहता है, आमाशय में कफ रहता है, कफ कब रहता ही है। हाँ? खांसते हैं तो कफ का आवाज ही आता है, है ना? तो सिर्फ उंगली, एक बार उंगली डालो, दो बार उंगली डालो, निकल नहीं रहा, ठीक है, फिर शमन उपचार दे दो, त्रिकटु बिटु चाटन दे दो, पर निकल अगर उत्क्लेशित है तो निकलेगा ही पहले फटके में, और वो निकलेगा तो बहुत ही अच्छी बात है, फिर आगे की संप्राप्तियां नहीं होती बाद में। हम्म, ज्वर और अग्नि का बीमार का ये संप्राप्तियां नहीं होती, ठीक है ना? इसीलिए
सर आणि वातज कास असेल तर वातज कास असेल तर जर ड्राय ड्राय
वातज कास असेल तर बहुत सिंपल है। आपको देखो वात में चिकित्सा क्या है, स्नेहन स्वेदन है। पर हम क्या करते हैं, ये स्नेहन स्वेदन सिर्फ हम क्या करते हैं, जब पैर दर्द करते हैं, हाथ दर्द करता है, कटिशूल रहता है, उधर ही स्नेहन स्वेदन कब करते हैं, बराबर है ना? गलगत वात अगर वृद्धि होगी वातज कास, तो वातज कास हो गया तो गले में इधर क्या करना है, सरसों का तेल लगाना है और सेकना है। ये चिकित्सा दी है वाग्भटाचार्य ने, पर हम उधर कभी लगाते नहीं, इधर तेल कभी लगाते नहीं, इधर कभी सेकते नहीं, इधर कभी तेल लगाते नहीं, इधर कभी सेकते नहीं, बराबर है ना? तुरंत वातज कास का वेग है ना, वो तुरंत शांत होता है। अगर आप सरसप तेल क्यों बोला, क्योंकि कफ का वह है, उष्ण तेल है, इसलिए सरसप तेल। तिल तेल उसमें लवण डाल के, हींग डाल के भी वो अगर तेल सिद्ध कर दिया, एक तेल सिद्ध ऐसा करना कि उसमें अजमोदा, लवण, लवण, हींग, इस प्रकार से उष्ण द्रव्य रहने चाहिए, ज्यादा नहीं, हींग, अजमोदा ये रहने चाहिए, और उससे तेल सिद्ध करना। ये तेल पेट को लगाया तो भी अनुलोमन हो जाता है, चेस्ट को लगाया कफ का विलयन हो जाता है, एक उल्टी निकलने के बाद कफ निकल जाता है, वात का वेग जो है वो रुक जाता है वातज कास का। हम्म, ठीक है ना? हम्म, करके देखो, ये करके देखना।
हो सर. म्हणजे हे हिंग, अजमोदा आणि लव लवण लवण पण घ्यायचं आहे ना?
हम्म, हाँ, लवण भी चलेगा, लवण नहीं अगर डाले तो भी जगह हींग और अजमोदा डालना। हम क्या करते हैं, देखो कभी भी प्रैक्टिस में क्या करना, चूर्ण जो रहते हैं ना, हम्म, तो ये चूर्ण जो है तीन चार महीने चलते हैं, हम्म, उसके बाद उसकी वीर्य कम हो जाता है। बहुत से चूर्ण जो रहते हैं वो हम बहुत यूज करते हैं और खत्म फटाफट हो जाते हैं, पर कई चूर्ण जो रहते हैं वो रह जाते हैं और फिर पत, क- करना क्या रहता है कि यार इसका करे क्या, है ना, फिर वो दो तीन महीने में खराब हो जाएंगे। अगर एक किलो अजमोदा ले लिया है और अभी उसका प्रयोग ही नहीं करना है, नहीं पेशेंट उस प्रकार के नहीं आए, तो ऐसे बचे बचे चूर्ण जो रहते हैं जिसकी अभी वीर्य हानि होने वाली है एक दो महीने में, उनके तेल बनाना पहले, तो वेस्ट नहीं जाते। हम्म, तो अजमोदा है, हींग है, बच गया, अभी उसके ये होने वाले, उसका तेल बनाओ। तो ऐसे अजमोदा हींग सिद्ध तेल अगर आपने नाभि पूर्ण कर दिया, पेट को लगाया, तो आध्मान जो है बार बार होने वाला आध्मान रुक जाता है, गैस ही नहीं पकड़ता, करके देखना। हम्म, और एक नुस्खे बिस्के नहीं है, ये शास्त्रोक्त सिद्धांत है। हम्म, क्योंकि हम पेट को तेल लगाते ही नहीं, बराबर है ना? हुँ? बहुत से लोगों को विष्टब्धा जीर्ण रहता है, बहुत से लोगों को सामवात सामवात रहता है, आम की चिकित्सा हो जाती है, वात की नहीं होती। तो ये ये अगर तेल लगा दिया जाए तो देखो वो बार बार गैस पकड़ना, फूलना, पेट फूलना, गैस अधोवात नहीं जा नहीं रहा, इस प्रकार की जो संप्राप्ति है वो दूर होती है। हम्म, पेट फूलने बंद होता है। तो ये तेल जो है बहुत ही कारगर है, ये सिंपल तेल है। हम्म, तो ये सिद्ध करके आप लगा सकते हो। तो जो जो चूर्ण ऐसे रहते हैं ना प्रैक्टिस में, फेंकना नहीं कभी। हम्म, जिसकी अभी वीर्य हानि होने वाली है उसका तेल बनाओ, तो उस तेल का प्रयोग किधर भी, कौन से भी चूर्ण का तेल का प्रयोग आप कहाँ पर भी कर सकते हो, हम्म, उस, उस, उस प्रकार की लक्षण देखकर, ठीक है। तो बच्चों को जो जो बच्चे पतले हैं, बहुत ही वात का वेग शाम को, शाम को वात का कास का वेग बढ़ता है, पतले हैं, ऐसे जो बच्चे उनको अभ्यंग करना ही करना है।
सर आणि वृद्धावस्थेत वात प्रकोप म्हणजे वातज
हाँ ठीक है। बोलो किसको क्या पूछना है?
वृद्धावस्थेतील वातज कास असेल तर मग तेल सरसो ऐवजी कुठलं सरसो
यही ब्रोहण करना, ब्रोहण वाला तेल करना। स्नेहन स्वेदन करने के बाद वात का वेग कम हो जाता है, इन सिंपल, ठीक है ना?
Okay sir.
हम्म, बोलो और किसको कुछ पूछना है? केस डिस्कशन नहीं है अभी, ये हमारा आज का टॉपिक अलग है, फिर भी पूछो एक आध दूसरा प्रश्न। हम्म, बोला।
हॅलो सर.
केस नाही ना मोठी?
तो हा सर.
बोला।
हा सर, अ, मला अ, जे तुम्ही सद्यवमन सांगितलं ना, तर माझा त्याच्याबद्दल अ, अनुभव सांगू का?
हम्म। हम्म।
तर जर लास्ट इयर तुम्ही मला गाईड केलं होतं, एक केस होती, अ, सहा ते सात वर्षाची मुलगी होती, तिला खूप कंडू होता आणि अ, सारखं ज्वर यायचा, म्हणजे वर्षातून तीन ते चार वेळा, तर ते कंटिन्युअस आणि म्हणजे ते कफ सिरप आणि अँटीबायोटिक तिला लागायचेच, म्हणजे चार ते पाच वेळा तरी अँटीबायोटिक लागायचे आणि खूप अ, कास वेग.
हम्म, हम्म। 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 हम्म।
तर मग अ, माझे मेडिसिन सुरू केले, तुमचं पण मी ओपिनियन घेतलं होतं आणि मग अ, सर हिंदीमध्ये सांगते.
हम्म। हम्म।
तो फिर पेशेंट है ना बा, अ, बाद में फिर से ऐसे जैसे ट्रीटमेंट शुरू हुई, फिर एक बार अ, उस बेबी को बहुत बुखार आने लगा और कास भी बहुत था, तो मैंने आपसे पूछ के फिर अ, वो बेबी को सद्योवमन कराया था.
हाँ। हम्म। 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 हम्म।
तो उसके मम्मी ने पैरासीटामोल देने के बाद भी उसका बुखार कम नहीं हुआ था, पर सद्योवमन के बाद उसका बुखार तुरंत कम हो गया, कास वेग भी कम हो गया और अ, जैसे एक बार किया सद्योवमन और बाकी हमारे जो अ, चिकित्सा थी आयुर्वेदिक अ, वो शुरू रही.
हम्म। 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 हम्म।
तो उसके बाद अभी अ, छह महीने हो गए, पेशेंट ने लगातार एक साल ट्रीटमेंट ली मेरे से, अ, क्योंकि दे- दोष बहुत प्रवृत्त थे, तो एक साल करेक्ट उसने मेडिसिन लिया उसकी मम्मी ने मेरे से, और अभी पेशेंट को अ, छह महीने हो गए, अभी भी उसको ज्वर भी आया तो बहुत कम आता है और वो हमारे शुंठी मुस्ता से ही चला जाता है और अभी तक उसने उसको एंटीबायोटिक का कभी प्रयोग नहीं किया.
हम्म। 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 हम्म।
और जिस दिन सद्य वमन हम करते हैं तो पेशेंट को और ज्वर रहता है तो पेशेंट को वही बोलना है कि बच्चों को मुद्गयुष अ, जो हल्का आहार है वही देना है, कुछ भी उससे ही संसर्जन क्रम हो जाता है, तो उस दूसरे हमें देने की कुछ अ, संसर्जन क्रम की कुछ ज़रूरत नहीं पड़ती है, सिर्फ लघु आहार लाजा है अ, तो उससे वो कम हो जाता है।
हम्म। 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 हाँ, लघु आहार लेना। यस।
तो एक अ, मेरा आप अ, अनुभव था ये जो आपने मुझे गाइड किया था, तो वो मुझे ये अ, ट्रीटमेंट बहुत सक्सेसफुल रही मेरे मतलब एक पेशेंट।
हम्म। हम्म। हाँ।
Thank you sir.
आपने सद्यवमन कैसे दिया?
सर ने मुझे बोला था, मैंने पूछा था कि स, मैंने मदन फल पिप्पली भी लाया था, पर सर ने बोला था कि उसकी ज़रूरत नहीं है क्योंकि छोटे बच्चे हैं तो इतना अ, ज़रूरत नहीं पड़ती है क्योंकि अ, उनमें उत्क्लेश रहता है, तो जस्ट लवण जल डाल के अ, गुनगुने पानी में लवण जल डाल के मैंने दिया था, बस इतना
हम्म।
ओके।
ही बोला था।
देखो, वामक द्रव्य कब हम देते हैं? वामक द्रव्यों का काम क्या है कि उनके वो अ, विकासी गुण है, व्यवहार विकासी गुण के द्वारा ये जो अ, अ, गुण के द्वारा जो है अ, क्या करते हैं वो दोषों को क्या करते हैं, तिक-, उनकी उनमें जो एक अ, द्रव्यों में वामक अ, द्रव्यों में एक उनमें स्वभावतः एक गुण रहता है कि वो दोषों को कोष्ठ में लाए और बाहर फेंके, ये गुण रहता है। तो उनमें बच्चों में शाखागत दोष नहीं रह गए रहते हैं, हुँ? वही कफ का रहता है, बल कम रहता है, है ना? तो ये विचार करके और उत्क्लेशित कफ दोषावस्था रहती है, ऐसे अवस्था रहती है, इसलिए हम सद्यवमन करते हैं। क्या क्या होना चाहिए? उत्क्लेशित दोषावस्था रहनी चाहिए, प्रसेक रहना चाहिए, उसको लगना चाहिए कि छर्दी आती है, कफ का आवाज आता है खांसते समय, हाँ, लाला स्राव रहता है, ऐसी कंडीशन रहती है, तभी ये सद्यवमन करना है। हम्म, दोष बाहर आना चाहते हैं, हम मदद करते हैं उनको लाने के लिए, है ना? अगर वो नहीं लाए, म्यूकोलाइटिक एजेंट आपने प्रयोग किया, एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड यूज किया, ये किया वो किया, तो वो विलयन होता है, वहां पड़े रहते हैं और बाद में संप्राप्तियां बढ़ती है। बाय चांस अगर कोई ऐसे हेतु हो गए और संप्राप्तियां वो शाखागत गया, हाँ, और शाख कोई धातुओं की पहले से दृष्टि है, खवैगुण्य है, ब्ला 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 कुछ भी है, और वो दोष अगर उस धातु में गए तो फिर संप्राप्तियां बिगड़ जाती है, तो ज्वर भी आएगा और कुछ अलग भी आएगा। तो इसलिए जो दोष है ना अभी आमाशय में, उसको पहले निकालो, आमाशय की शुद्धि करो। आमाशय ये पहला पात्र है जहां से आगे धातु परिपोषण होने वाला है, है ना? बराबर है ना? तो उसी प्रकार से काम करना है। हम्म, ओके।
सर सेम अगर दो से तीन महीने के बेबीज है तो?
हाँ, सोलह साल तक बच्चे ही है सब।
दो से तीन महीने का बेबी सर, अगर उनमें हमें अभी के टाइम पे दिखे।
हाँ, अरे देखो सुनो, हम जब बच्चा निकलता है तो पहले भी वमन ही करते हैं हम, बराबर है ना?
हाँ।
क्योंकि वहाँ भी कफ एक जमा रहता है उसके इसमें। हम्म?
हाँ।
तो लवण और ये डाल उंगली अगर कर दी तो वो उल्टी करता है और कफ निकल जाता है और उसका जो है श्वास जो गति अच्छी होने लगती है। बच्चों में मूलतः जो है वमन चिकित्सा, वमन मीन्स क्या? सद्यो वमन बोल रहा हूं मैं। हम्म, शोधन वमन नहीं। हाँ, जो पंचकर्मा में स्नेह स्नेहन स्वेदन पूर्वक वमन वो नहीं।
नहीं।
हाँ, उसके लिए वो अनर्ह है बच्चे। हम्म, सद्यो वमन की बात बोल रहा हूँ। क्योंकि क्या होता है, खान पान ही गलत होता है बच्चों का, ऐसे बड़े कुछ हेतु नहीं रहते, अजीर्णाशन रहता है, गुरु आहार रहता है, अति अम्बुपान रहता है, मधुर सेवनाधिक्य रहता है, यही रहता है, हेतु कॉमन रहते हैं, तो उस हेतु से कॉमन कफ प्रकोप हुआ रहता है, बराबर है ना। आमाशय जो है उसका मूल स्थान है, आमाशय की चिकित्सा वमन है, बराबर है। उस उम्र जो है वो कफ की है, और ये कफ का हेतु, कफ की उम्र और आमाशय ये सब तुल्य है, तुल्य गुण के है, और इस तुल्य गुण की चिकित्सा वमन है, बराबर है ना, इसलिए वमन है। हम्म, हर एक में आया वमन ऐसे नहीं है, ठीक है ना। हम्म, उस प्रकार से दिखनी चाहिए लक्षण, ठीक है। पर ये होता नहीं वमन बच्चों में, उल्टी आने के बाद डर जाते हैं माता पिता, तो उनको लगता है उल्टी आना ये बीमारी, ये बीमारी नहीं, वो उत्क्लेशित अवस्था इसलिए उसने उल्टी कर दिया, अभी वो ठीक हो जाएगा, ऐसे ही है ना, ऐसा है, ठीक है। तो अनुक्त व्याधियों का इस प्रकार से बोलो।
अ, सर
हम्म,
अ, आपने बोला कि अ, बच्चों में शाखागत दोष नहीं होते हैं मोस्टली, तो इसका क्या कारण है?
नहीं होते नहीं, संप्राप्ति इतनी बड़ी स्वरूप लेने के लिए टाइम लगता है, क्योंकि उसका उसकी उम्र ही कितनी है हेतुओं का बल बढ़ने के लिए, है ना। हम्म, बोलो।
Okay sir.
हम्म, अब क्षेत्र रहेगा बच्चों में तो उसके लिए तो अलग चिकित्सा करनी पड़ेगी, है ना, बराबर है ना। तो ये कॉमन चीज बता रहा हूं, और इसका वर्णन वाग्भटाचार्य ने दो बार किया है कि बच्चों में सद्य वमन करना चाहिए। हम्म, और
तो आपने जो अभी ये सिक्स पॉइंट्स बताए वो उक्त व्याधि में भी हम यूज कर सकते हैं ना?
हम्म, कर सकते हैं, पर उक्त व्याधि के लिए जरूरत ही नहीं, उक्त व्याधि के लिए हमारा हाँ जरूरत ही नहीं ना, बराबर है ना।
सिर्फ व्याधि पता रहता है ऑलरेडी।
आपको पूर्ववत दिख रहे हैं, ये सब दिख रहा है तो जरूरत ही नहीं उक्त व्याधि। अनुक्त व्याधि के लिए ही सब कुछ है ये, है ना। अनुक्त व्याधि में करना क्या है ये पहला प्रश्न पड़ता है, और हम क्या करते हैं फिर अनुक्त व्याधि है तो डर जाते हैं ना, पहली बात करना क्या है, क्योंकि ट्रीटमेंट गलत नहीं होनी चाहिए, पेशेंट ठीक भी होना चाहिए, बार बार वो आना आने वाला रहता है, है ना, ऐसा रहता है, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती है हमारे ऊपर। तो हम क्या करते हैं, वो अनुक्त व्याधि मैसेज करते हैं और इसको मेरे को करो, दो तीन और वैद्यों को करो, और इनको मैसेज करते हैं कि क्या करें सर, क्या करें। तो हर वैद्य क्या करता है, उसने अगर उस प्रकार के अनुक्त व्याधि की चिकित्सा अगर की होगी तो बोलता है अरे मैंने तो ये प्रयोग किया था, मैंने तो कांचनार गुगुल यूज किया था, मैंने तो ये त्रिफला गुगुल यूज किया था, मैंने तो हीरक भस्म यूज किया था, मैंने तो ये किया था। तो वो उनके अनुभव के तौर पर वो बताते हैं। पर खुद का एक वैचारिक जो है वो बेस होना चाहिए कि मैं क्या करूं उस व्याधि में, और अगर मैं ये प्रकार की चिकित्सा करूँ तो मैं यही चिकित्सा क्यों करूँ, इसका भी जस्टिफिकेशन होना चाहिए, बराबर है ना। तो उसके लिए जो है ये सब पॉइंट है, हम्म, ताकि आपको किसी को पूछना ना पड़े, आप वहाँ से चालू करें ट्रीटमेंट पहले, हम्म, उस पॉइंट के अनुसार, बराबर है। ऐसा है, बड़े कुछ नहीं है पॉइंट, ऐसा कुछ बड़ा विचार नहीं है कि कहाँ से तो मैंने लाया, ऐसा नहीं, बहुत ही सिंपल है, पर ये भूल जाते हैं हम पॉइंट जब अनुक्त व्याधि सामने आते हैं तब, ऐसा है। हम्म
सर याचं रेकॉर्डिंग मिळणार आहे ना?
हम्म, रिकॉर्डिंग किया है मैंने, ऐसा है। तो कई चीजें जो है वो लिख के रखो क्लिनिक में कि ऐसा अगर आ गया तो ये ये इसके थ्रू फिल्टर में जाएगा पेशेंट। पहले तो केस पेपर अच्छा बनाना, ये तो बहुत महत्वपूर्ण है। तो उस केस पेपर में पूर्व व्याधि वृत्तांत भी रहेगा। हम्म, आपको मिनिमम कुछ श्लोक जो है ग्रंथ के वो रहने चाहिए याद। हम्म, ये बहुत बेसिक क्राइटेरिया है प्रैक्टिस का। हाँ, एक तो वात वृद्धि के कारण लक्षण, पित्त वृद्धि के कारण लक्षण, कफ वृद्धि के लक्षण कारण, सभी धातु के क्षय वृद्धि, स्रोतो दृष्टिजन्य दृष्टि के हेतु, हाँ, ये जो बेसिक बेसिक जो कुछ चीजें हैं वो ध्यान में, में ये रहनी चाहिए दिमाग में, ताकि अनुक्त व्याधि झट से सॉल्व होने लगती है। हम्म, ऐसा। और इसी प्रकार अगर काम किया जाए तो कोई भी बड़ी बड़ी अनुक्त व्याधि वो ठीक होगी ही होगी। हम्म, आपको दोष साम्यावस्था में लाना है, धातुओं का बल बढ़ाना है। कोई व्याधि है और वो रक्त में गई है, रक्त कैंसर है, ब्लड कैंसर है, अब पेशेंट मरने ही वाला है, हम्म, कुछ भी नहीं है, क्या करना है, हमें रक्त धातु का बल बढ़ाना है बस। हम्म, हमें रक्त धातु का बल बढ़ाना है, रक्त धातु पर काम करना है। हम्म, कौन से गुण बिण वो देखने नहीं मिले तो ठीक है, पर रक्त धातु का काम करना है। तो आप मंजिष्ठा से शोधन करो, लाक्षा से उसका बृंहण कर दो, हाँ, कुछ भी करो, पर रक्त धातु पर काम करना है। हाँ, अनंता जैसे रक्त प्रसादक द्रव्यों का प्रयोग करो, हाँ, रक्त पाचक का प्रयोग करो। तो ये द्रव्य चालू ही रखने हैं पेशेंट को। तो जब तक रक्त का बल अच्छा है तब तक वो ब्लड कैंसर का पेशेंट ठीक है, क्वालिटी ऑफ लाइफ उसको मिल गई। हम्म, वो जाएगा क्या, वो हमारा काम नहीं है, हमारा काम है उसको जिंदगी अच्छी देना, बराबर है। ऐसा। और कोई भी बड़ी नाम हो, बड़ा नाम हो व्याधि का जो कभी सुना नहीं, देखो इतने नाम रहते हैं उनके व्याधियों के मॉडर्न डायग्नोसिस, तो कभी कभी ऐसा होगा ही नहीं कि आप मॉडर्न में भी परफेक्ट हो जाओगे और आयुर्वेद में भी परफेक्ट, ऐसा कभी भी होगा नहीं। हाँ, कि वो नहीं आयुर्वेदिक पढ़ते, वो मॉडर्न मॉडर्न में पढ़ते, तो इसलिए उनको मॉडर्न आता है। हम ही दोनों चीज़ें, हमें ही दोनों चीज़ें पढ़नी पड़ती है, तो हम तो इसलिए कुछ दिमाग में ज़्यादा नहीं रखना। कोई भी कॉम्प्लिकेटेड नाम हो, कुछ भी हो, कितना पढ़ोगे आप मॉडर्न, बराबर है ना, उसको लिमिट है ना कुछ तो। मॉडर्न डायग्नोसिस भी पढ़ना, ये भी पढ़ना, ड्रग्स भी पढ़ना और आयुर्वेदिक भी पढ़ना और दोनों में मास्टर होना, ये कठिन है काम। हाँ, एक उम्र में इतना नहीं हो सकता। तो अच्छा है कि आयुर्वेद में परफेक्ट हो जाओ और उनका जो कुछ डायग्नोसिस है उसको आयुर्वेद में बिठाओ। तो ये बहुत सिंपल तरीका है ना, इसमें थकान नहीं महसूस होने वाली, कुछ नहीं महसूस होने वाला, टेंशन फ्री ये है। हम्म, कोई भी है व्याधि उसके देखो, हाँ कहाँ है ये व्याधि, नाम क्या है, हाँ इसका नाम ही नहीं पता चल रहा है, मैंने कभी ये पढ़ा ही नहीं, कहाँ पर है ये, हाँ पक्वाशय में, चलो बस्ती आपको चालू करेंगे हम, ऐसा। हम्म, ठीक है। और अनुक्त व्याधि में और कुछ पूछना है किसी को? और भी पॉइंट निकाल सकते हैं हम इसमें, और क्या क्या विचार करते हैं। मैंने ये अभी इतने तो पॉइंट हम क्लिनिक में जो है अनुक्त व्याधि अगर कोई आ गई तो इतने पॉइंट में जाती है वो व्याधि, हम्म, चाहे कोई भी हो, ठीक है। और हो गए प्रश्न, रुकेंगे?
हॅलो.
हम्म, बोला बोला।
सर वातज, पित्तज, कफज असं डिफरन्शिएशन करण्यासाठी असं काही स्पेसिफिक बघायला लागेल का आपल्याला सुरुवातीला? कारण असं काय कधी कधी काय होते सगळेच त्याच्यात आहेत असं वाटतं ना.
हम्म, देखो रुग्ण कभी कभार आता है, वो हेतु संकर लेकर आता है ना, बराबर है ना। तो हेतु संकर जब रहता है तो बलवान हेतु कौन सा है, है ना, और वो बलवान हेतु अगर है तो उस हेतु से व्याधि होता है।
हं.
हम्म, और अगर कम बलवान हेतु है और वो काफी लंबे समय तक है तो वो भी बलवान हो जाता है, बराबर है ना। तो चिकित्सा पेशेंट देखते समय हमें सभी एंगल देखने पड़ते हैं, हम्म, हेतु देखने पड़ते हैं, लक्षण देखने पड़ते हैं, उपशय अनुपशय देखने पड़ते हैं। वो लिंक लगनी चाहिए हेतु की, लक्षण की, व्याधि की और उपशय अनुपशय की, ये लिंक लगनी चाहिए, तभी व्याधि उस दोष का है। वात वृद्धि के हेतु है, कफ वृद्धि के हेतु है, पित्त वृद्धि के हेतु दिख रहे हैं, ठीक है। लक्षण वात वृद्धि के भी है, पित्त वृद्धि के भी है, कफ वृद्धि के भी है। फॉर एग्जाम्पल आपको बोल रहा हूँ, जो आपका प्रश्न पूछा वो व्याधि कोई वात है, पित्त वात की है, पित्त की है, कुछ तो व्याधि हो गई। और उपशय अनुपशय जो है वो वात का मिल रहा है, गर्म पदार्थ खाने के बाद ठीक लग रहा है, व्याधि कम हो रही है, हम्म, लंघन करने के बाद व्याधि बढ़ रही है, तो इसका मतलब इनमें से बाकी जो दो हैं उनको निकालना बाहर, वात की चिकित्सा करनी। हम्म, ये चार पॉइंट जो है उसमें आपकी लाइन ये होनी चाहिए।
समझ में आ रहा है?
कळालं पण मग सुरुवातीला चॉईस करणार ना आपण पहिल्यांदा आल्यावर तेव्हा ते कन्फ्युजन जास्त राहतं की मग काय आपण करायला पाहिजे असं होतं.
हम्म, नहीं कंफ्यूजन होता है कुछ। आप जैसे पढ़ते जाओगे ना कंफ्यूजन नहीं होता। थोड़ा कम पढ़े तो ज़रा कंफ्यूजन होता है और और ज़्यादा पढ़े और इस प्रकार से अगर विचार किए जाए कुछ नहीं होता कंफ्यूजन। पहली बात बैठते समय ऐसा ही सोचना ही नहीं कि कंफ्यूजन होगा, मुझे सब कुछ आता है ऐसे सोचकर ही बैठना और मैं सब कुछ इधर यहाँ से निकालूँ और संप्राप्ति भंग करने की क्षमता मेरे में है, यही पहले सोचना। आपको कभी भी बता रहा हूँ, अभी देखो हम केस डिस्कशन करते हैं, आप मुझे से पूछते हो, अच्छी बात है। <clears throat> पर जब तक आपको मालूम है ना कोई बताने वाला है, तब तक आप खुद के दिमाग को ज़्यादा स्ट्रेस नहीं देते। जब तक आपको मालूम है ना कि कोई है कि मैं इसका हाथ पकड़कर चल सकता हूँ, तब तक आपका चलना जो है वो अच्छा नहीं होता। एक बार ऐसे इनसिक्योरिटी आ गई कि कोई नहीं है, मुझे ही करना है, तब जाके क्या हो जाता है, पढ़ाई भी उस प्रकार से हो जाती है, कृति भी उस प्रकार से हो जाती है, बुद्धि भी उस प्रकार से वर्क करने लगती है कि नहीं कोई नहीं मेरा, मुझे ही करना है, ठीक है। तो ये सब हो जाता है और उस प्रकार से निकल जाते हैं आप। हम्म, तो पूछते हो अच्छी बात है, पर कभी कभार ऐसे भी मोड में रहना कि नहीं ये सब कुछ मुझे ही करना है, संप्राप्ति भंग मुझे ही करना है, मुझे ही हेतु निकालना है, मुझे ही सब कुछ करना है, ठीक है ना। तो आप क्या करोगे, उस डर के वजह से ज्यादा पढ़ोगे, उस डर के वजह से आपका ब्रेन, ब्रेन ज्यादा उसमें एक्टिव रहेगा और ज्यादा एक्टिव रहेगा तो और अच्छे उसमें रिजल्ट मिलने लगते हैं। हम्म, ऐसा है। ठीक है।
Thank you sir.
तो पहले पहले पूछो, पहले पहले नई प्रैक्टिस रहती है तो पहले पहले पूछना ये केस। एक पॉइंट आएगा कि उस समय आपको नहीं किसी से पूछना, एक पॉइंट आएगा कि आपको नहीं मुझे ही करनी है चाहे कुछ भी हो, तो आप पूरी की पूरी शक्ति लगाओगे उसको ठीक करने के लिए। कहाँ कहाँ से, जहाँ जहाँ से नहीं मिलता वहां वहां से रेफरेंस ढूंढोगे ग्रंथ से। कुछ नहीं करना, ये पुस्तक है कि कुछ भी आए समस्या इसमें ढूंढना, यही पहला, पहला क्राइटेरिया। हम्म, ये इससे ढूंढना, वाग्भट से ढूंढना, कुछ भी समस्या है इसमें ढूंढना, बस इससे ढूंढेंगे तो आंसर मिलेंगे ही। अरे बहुत बड़े लोग हैं ये, हमें हम जितना सोचते हैं उसके कहीं परे ये लोग सोचते हैं, कहीं परे, है ना। हमारे जितनी कल्पना शक्ति है उसके परे इनके विचार हैं। तो आपको जो जो समस्या आती है, जो जो ऐसी ऐसी कठिन कठिनाई आती है, उन सभी के ऐसे कोई उत्तर नहीं है जो इनमें नहीं है, कोई भी। सिर्फ उस तरीके से हमने पढ़ा नहीं रहता है ना, हमने एग्जाम ओरिएंटेड पढ़ा रहता है, उस प्रकार से पढ़ा रहता है। तो इसको पढ़ते समय भी ऐसा सोचना, कोई पढ़ रहे हो आप, कोई अध्याय पढ़ रहे हो तो ऐसा सोचना कि उस प्रकार का पेशेंट आने वाला है, उस प्रकार का, ऐसे उसमें गुम हो जाओ कि सोचो कि ऐस, ऐसी कंडीशन आने वाली है, हाँ, ऐसा द्रव्य मुझे देना पड़ेगा, इस प्रकार से सोचो। पढ़ते समय भी ऐसा सोचो कि हमें प्रैक्टिस करनी है। हम्म, तो ये बहुत ही बढ़िया चीज है कि आपको सभी के आंसर देने वाला है। हम्म, मुझे पूछोगे क्या करोगे हम, अगर कोई प्रश्न मुझे पूछोगे तो मैं क्या करूंगा, झट से आंसर दूंगा, आपका समाधान हो जाएगा, ठीक लगेगा, आपको भी अच्छा लगेगा। पर ये ढूंढते समय जो आंसर निकालना, निकालने की जो प्रोसेस है वो बहुत बढ़िया है।
हाँ, क्योंकि एक आंसर ढूँढने के लिए आप ऊपर नीचे सभी पढ़ते, सभी चीजें पढ़नी पड़ती है आपको, और इनडायरेक्टली जो है आपको सब, आपकी सभी पढ़ाई होती है। तो पहले क्या करना, कभी भी कोई व्याधि आए, नहीं समझ में आ रहा है, कोई प्रश्न आए, नहीं, पहले खुद ढूंढना। हम्म, जितना ढूंढ सकते हो उतना ढूंढना, ठीक है। हम्म, उसमें भी नहीं हो रहा है तो फिर बाद में ये करो, पर झट से स्पून फीडिंग किसी की भी मत लो, किसी भी नजदीक का वैद्य हो, किसी भी, झट से स्पून फीडिंग मत लो। इससे क्या होगा, बुद्धि का विकास नहीं होगा। हम्म, आपकी बुद्धि को आदत लग जाएगी कि अरे पूछ लिया, एक बार पूछ लिया तो एक सिक्योर फील हो जाता है ना, ऐसे आदत लग जाती है, है ना। हाँ, सहलाना, इजी आंसर मिलना, ये सब जो है सुखद, सुखदायक जो चीज़ है उसकी आदत झट से लग जाती है। हाँ, और इसमें ढूँढने की जो आदतें हैं वो बहुत दुखदायक आदत है, है ना। तो उसकी आदत झट से लगती नहीं, तो वो आदतें डालनी कभी भी। हम्म, और उसमें भी नहीं मिल रहा है तो ये करना। हम्म, ऐसा कोई प्रश्न नहीं है प्रैक्टिस में आने वाला जिसका उत्तर इसमें नहीं है। कोई भी प्रश्न, प्रैक्टिस कैसे करने से लेकर, कैसे पैसे लेने से लेकर, कैसे रहना, कैसा खा, हमारा पर्सनैलिटी रखने से लेकर सभी प्रश्न जो जो प्रैक्टिस में आते हैं, पेशेंट कैसे बढ़ाना, इसके सभी के उत्तर इसमें है। हम्म, ऐसा है, ठीक है ना। अगर उनको चिकित्सा दृष्टि ग्रंथ रख, रखना था, व्याधि और उपचार इस प्रकार से ग्रंथ अगर उनको बनाना था तो सूत्रस्थान देने की जरूरत ही नहीं थी। कई चीजें जो है सोशल एटिकेट्स है, पर्सनल एटिकेट्स है, हाँ, ये देने की जरूरत ही नहीं थी, उन्होंने सब कुछ दिया है, है ना। तो इसका मतलब क्या है, आप बैठो और पेशेंट करो और पेशेंट बढ़ाओ, ऐसे ही होना चाहिए, वही उनको अपेक्षित है। हम्म, ठीक है,
Okay sir, thank you.
Okay, चलो रुकेंगे अभी। हम्म?
Thank you sir.
Okay.